हेलो फ्रेंज आज की डेट है 26 तॉप अपरेल 2024 स्वागत है आपका आज के करेंट अफ़े डिसकस्टन में चलिए डिसकस्टन स्टार्ट करते हैं टॉप न्यूज का पहला आर्टिकल अभी डिसकस्टन नहीं करेंगी LGBTQ से समझीते हैं इसको हम डिसकस करेंगी हमारे जो एडिसकस्टन है उसमें डिसकस करेंगी काफी अच्छा आर्टिकल है मैंस के दस्टी से काफी ज़्यादा महत्व रोन है चलते हमारे पहले आर्टिकल की और पहला जो आर्टिकल है पी आई भी खाए Q-news में और आर्टिकल क्या है कुछ पॉइंट है जिसको आपको याद रखना है पहला पॉइंट इसको किस ने डेवलप किया है इसको डेवलप किया है DRDO Defense Research Development Organization रक्सा अनुसंदान विका संगधन के द्वारा इससे विक्सीत और डिजाइन किया गया है बात करें तो ये एक मध्यम और लंबी दूरी की मिसाईल है मध्यम और लंबी दूरी करने की मिसाईल है इसका प्राइमरी उद्ध से क्या है प्रात्मिक उद्ध से क्या है तो टैंक और बक्तर बंद जो गाड़िया होती है जिसमें वीकल बढ़े होती है जिसमें arms परे होते हैं उनको नश्ट करना इसका primary objective है weight के बारें बात करें तो इसका weight कम होता है डाग और भूल जाओ fire and forget के सिदाने पर कारी करती है और man portable कारी काफी हलकी होती है जिससे जो arm scenic होता है वो एक जिगा से दूसरी जिगा ले जा सकता है अपने कंदे के मादेम से भी इसे launch कर सकता है ठीक है, kilometer की बात करें इसकी range की तो 2.5 kilometer तक की अधिक्तम range है मतलब 2.5 kilometer की अधिक्तम range देगा सकती है और 15 kilometer 15 kilogram जो वजन वाला launch pad होता है उसकी मादेम से इसे launch किया जा सकता है इसमें कुछ और भी पढ़ना लिए जैसे Ampate है, Launcher है, the government पढ़ना लिए अगनी निइंट रनीकाई, यह सारी चीज़े भी सामिल है, दिन और रात में भी सामिल है, अंपला किया जा सकता है, और Top का जो Attack और भी इससे Carry techn किया जा सकता है, तो इसके नाम से भी आपको पता चल याद रखना है तो पंदरा की जिए डिस्टेंस मैं पोर्टेबल आज मी छोड़ेगा तो ज्यादा दूर तो वैसी नहीं जाए कि 2.5 किलोमेटर की अधिक्तम दूर है तो यह पॉइंट आपको पता होने चाहिए किस ने विक्सित किया डिया डियो ने विक्सित किया तो पहल अर्टिकल प्रिलियम के लिए तो इंपोर्टेंट है यही साथ ही साथ में मैंस के लिए भी इंपोर्टेंट काफी अच्छा अर्टिकल है इसके पॉइंट है आप मैंस के कुछ और क्यूशन है उसमें भी यूज कर सकते हो तो इसके बारे में बात करेंगे सबसे पहले सुर्ख्यों में क्यों है इसको हम क्यों डिसकस कर रहे हैं इंडियन एक्सप्रेस का रर्टीकल है डिसकस इसलिए कर रहे हैं कि तमीलाडू के द्वारा तमीलाडू जो इस्टेट गवर्मेंट उनके द्वारा सुप्रीम कोट में एक याची का दर्ज की कही है इस राष्ट्री आपदा रहात को से उसके द्वारा जो फंड दिया जाना चाहिए स्टेट गवर्मेंट को वो केंदर सरकार नहीं दे रही है इस वज़े से उन्होंने सुप्रिम कोट में याची का दाइर करवा दिये ऐसा ही केस आया था करनाटक में भी करनाटक में भी सुप्र का संगवाद का टॉपिक है उसके अंतरकत आता है फिसकल फैट्रिलिजम यानि कि वित्य संगवाद वहाँ पर इस पॉइंट को यूज कर सकते हो एज एग्जांपल कैसे यूज करोगी कि देखो संगवाद की द्रस्टी से काफी जादा चैलेंजिज फेस करने पड़ते है उस चुनुतियों में आप एग्जांपल दे सकते हो कहीं बार क्या होता है कैंदर और राज्यों के मद्दी कहीं सारी फंड होते हैं अगर राज्यी और केंदर में अलग-लग दलोगी सरकार है तो उस फंड को रोक दिया जाता है जैसे कि तमीलाडु सरकार की द्वारा और क काम आ सकती इसलिए कहा जाता है कि न्यूज पर पढ़ने से क्या होगा कि आपका कॉंफिड़ाइस डेवलप हो जाएगा आपके पास में रियल एक्जम्पल आ जाएंगी आप लिखने बैठोगे तो ऐसे एक्जम्पल आपके नंबर को और बुस्ट करने में काम आ जाएंगी तो यह तो हमने देख लिया न्यूज में क्यों होता यह प्रिलियम के प्रस्पर्टिव से तो काम की चीज है नहीं मैंस में आप ऐसे एक्जम्पल दे सकते हैं वह आपके नंबर अच्छे दिने में मदद करें अब हम बात कर लेते हैं इस पूरे कोस के बारे में यह फंड ह दोखनें चीजाई थी काफी ज़्यादा नुक्सान हुआ था ऐसी सुनामियों को रोकने के लिए इस परकॉला कि जो आपदा हैं उसको रोकने के लिए एक एक ऐस्त बनाया गया था अरद है था आप आपदा रिलीफ यानि साहिता फंड एन कोस तो राश्ट्री आपदा साहिता कोस बनाए गया था कौन से एक्ट के तहत यह एक्ट था आपदा परबंदन एक्ट तन उसके तहत इसकी इस्तापना गी तो पहला पॉइंट आपको समझ में आ जाएगा कि नैशनल डिजास्ट्र इसकी इस्तापना राश्ट्री आपदा रहात कोस है इसकी इस्तापना कोन से अधिनियम के तहत की गई तो इसकी इस्तापना 2005 का जो आपदा परबंदन अधिनियम है उसकी तहत इसकी इसकी इस्तापना की गई यह चीज आपको समझ में आ गई होगी अब इस जो एक्ट है इसमें आपदा को जो परिभासित किया गया है तो इसकी जो परिभास है वो काफी वरत है इसमें काफी सारी चीजे सामिल है जैसे की कोई प्राकरतिक आपदा है जो सुनामी वगरा है बुकम बे ये सारी प्राकरतिक आपदा है कोई मानव निर्मित आपदा है कोई बांध बन एक विश्रित एक गंबिर गटना की रूप में परिभासित किया गया है अब इस अधिनियम में राश्ट्री आपदा कोस जो रहात कोस है इसके अलावा कुछ और चीजे भी बनाएगी जैसे कि एक राज्जी आपदा रहात कोस भी बनाएगा था इस्टेट डिजास्टर रिल अधिकारी है दिस्टिक लेवल के जो ऑफिसल से उनके साथ मिलके कारे करेंगे आपदा को रोकने का कारे करिया जाएगा अब यह जो राज्जी इस तरका जो कोस बनाएगा फंड बनाएगा इसको पैसे कहां से मिलेंगे इसको फंड कहां से मिलेगा सेंटर गवर्मेंट के तरफ इसको फंड कैसे दिया जाएगा इसके लिए क्या एक कमिटी बिढ़ाए जाएगी यह कमिटी होगी इसका हैड ग्रहमंत्री इनके हैड होगे साथ ही साथ में agriculture जो मिनिस्ट्री वो भी सामील होगी नीतियायो के अद्धिक्स इसमें सामील होगी ऐसे कुछ परसन सामील होगे बाद में क्या होगा जो राजजी है जहां पर आपदा आई ये वो मांग करेगा कब मांग करेगा जब उसके पा capable नहो राजी के पास fund भी नहो राजी उस इस्तति ऐसी आपदा आगी जहां राजी खुद नहीं नहीं पड़ सकता ऐसी प्रस्तित्यों में ही center government help करेगा और help करने से पहले center government क्या करेगा center government कमीटी बिढ़ाएगा ये committee जांच करेगी कि राजी ने अगर पैसे मांगे तो राजी अगर पैसे मांग रहा है सही मांग रहा है नहीं मांग रहा है उस पूरी committee द्वारा जांच की जाएगी बाज में राजी गेंदर सरक्वार की दुवरा इस्टेड का जो फंड उसमें पैसी दिये जाएंगे अब इसका नाम चेंज करके इसका नाम राष्ट्री आपदा रहात कोस कर दिया गया था तो इसका नाम चेंज उसमें परिभासित कर दिया अब इसमें किस की चीजा है चीजों को सामिल किया जाएगा और केंजर सरकार इस के लिए फंड भी किरल before यह ही वो वानदों करेंते जो एसके बारें बात करते दो कि इस दापना ही इसे तहडरा है एरत दार्य से इक उसमें इसके बारें बना ने तेर्वा है वित्ता योग बनायता ना finance commission बनाता उसमें इसकी सिफारिस की ती टेर वे finance commission ने सिफारिस की ती इस परकार का एक fund होना चाहिए तो इसकी fund की स्थापना की ती जो के गए ना control and general authority है भारत की नियंद्र के मालिक प्रिक सके उनके द्वारा इसकी audit की जाती है इसमें जो 75% के लाझी की जिसस्टवी द्वारा दे जाते है थिर विसेसर के इस्पेसिल के तेक्रिश्टवी यह जैसे जाएfall कस्मीर है ठीक है यह जम्मु कस्मीर हिमाचल परदिस उत्राकंड सिक्किम और नॉर्थ इस्ट के जो राज जो राज्य वहाँ पर 90% के द्वार के के द्वारा दी जाता है और टेन पर इसले ऐस हपो चक्रवात चक्रवात है, साइकलोन, सुखा, ड्रोट, बुकंप, अर्चकेक, आग, फायर, बार्ड, चुनामी, ये सारी चीज़े इनको सामिल की जाती है, जो कीटो का हमला है, इन सारी चीज़ों में, इस्टेट गॉर्मेंट है, वो पैसे देने का काम करेंगे, इनको जिस प्रकार से आपदा हुई है, उन सारी चीज़ों को कवर किया जाएगा, इसमें एक इस्तानी आपदा का परबंद ने, लोकल आपदा, मतलब इस्टेट गॉर्मेंट चाहे, जो इनके अलावा भी कोई आपदा है, उनको भी कवर कर सकता है, उसके लिए 10% जो फंड है, उसका उप्यों स्टेट गॉर्मेंट के द्वारा किया जा सकता है, तो यह मारा पूरा आर्टिकल था, इस नेशनल डिजास्टर रेली फंड की समझें, पूरा डिटेल में हमने देखा, चलते हैं हमारी नेक्स्ट आर्टिकल महाविर जैनती से समझें, क्यों देख रहे हैं, सुर्ख्यों म सुर्ख्यों में इसलिए हैं, कि प्रदानमंत्री मोदी जी की दुवारा महाविर जैनती जो अभी सेलिब्रेट की गी थे, इस दोरान इसे बधाई दी गई है, जैनती के सुब अवसर पर उद्गाटित किया गया है, इसलिए हम डिसकस कर रहे हैं, पिया इबी का एक कौन कौन से होते हैं, सबसे पहले चवन्य या गरबदारन जो कल्यान, जो गरबदारन करता है, फिर जनम कल्यान, फिर दिक्सा कल्यान, फिर केवलवी ग्यान कल्यान, फिर मुक्ती कल्यान, ये पांच कल्यान होते हैं, पांच कारी करम होते हैं, गरबदारन कल्यान, जनम ल में बाद में बात कर लेते हैं महाविर जेनती के बारे में तो इस देरान क्या होता है इस दोरान जो भगवान महाविर हैं इनका जन्म हुआ था भगवार महाविर जेन दर्म के चोईशवे 24 तिरतंकर माने जाते हैं यह जो भगवान पारसुन आते हैं उनके बाद की उनके मत करें तो इनका जन्म हुआ था चेत्र मास्क के सुखल पक्स की तेरीं तीथी को इनका जन्म है तो इसी दिन दिन रथ्यात्रा निकाल ले जाती रथ्यात्रा माविर्जी की कि जो मूर्ति होती है उनके साथ जुलूर्स निकाला जाता है फिर बाद में अभी से किया जाता है यानि कि जो मूर्ति होती है इनको इस्टनान करवाया जाता है इस परकार से फूरा प्रोग्राम होता है मंदिरों को सजाया जाता है आपस मिलते हैं मिठाया बनती है यह सारा प्रोग्राम होता है इसके दोरा भगवान महावीर जी के बारे में बात करें तो भगवान महावीर जी का बच्छपन में नाम वर्दमान था जिसका मतलब तो बढ़ता हुआ इन्होंने आध्यात्मिक शिक्साई आध्यात्मिक परताई और शिक्साउं से मानवता से काफी अम झ्यान ध्यान लगाया यह अब दियान लगाया कटो तपस्या की दरद को शेहन किया और सरव से संतुलन किया इनों ने अलग लग तो ये पांच जो महावर्त कहा जाता है पांक सत्य और ब्रहम चरी ये पांच सत्य के बारे में आपको आईडिया उना ची हुआ कौन कौन से हैं समय दरसन समय ज्यान समय चरित्र यह त्री रतन ने पांच सत्य उपर हम पांच गुण भी देख चुके इन सब के बारे में अडिया होना ची यूप्यासी प्रिलियम में क्यूशन पूच सकती है जैंद्रम से समधित और बुद्ध्र में से समधित हर बार एक क पांच महावर्थ कौन से थीन रतन कौन से हैं ठीक है जैंद्रम किसमें विश्वास करता है किसमें नहीं करता है यह सारी चीजें पूची जाजा सकती है जैंद्रम में आहिसा पर काफी फोकस किया गया आहिसा को इनों ने बढ़ावा दिया गया इनके एकोडिंग जो भी सबमें जीव की इसका के लाधीया करना आ अगर किसी के अपरात तने में अहिंसा का पालन किये जाता है जैंद्रमें बाज में दो संपर्द्या में विबाजित हो गए था एक था स्वेतामबर जो की इस्तुल बाहू है उनके अधिन में था ये स्वत वस्त धारन करते थे दूस्ता था दिगंबर दिगंबर है वो बद्र बाहू के अधिन में था ये वस्त धारन नहीं करते थे तो दो संपरदाय के बारम आइडिया होना चीए दो कौन-कौन से थे एक स्वेटमबर एक दिगंबर स्वेटमबर वस्तरधारन करते थे किस टाइप के स्वेट परकार के दिगंबर वस्तरधारन नहीं करते थे स्वेटमबर इस्तिल बाहू के दिन में था और जो दिगंबर है वो बद्र बाहू के दिन में था यह वस्तरधारन नहीं करते थे वगराइं को चोट पहुंचाना, हानिकारग मांता है, ये जनम के, और पूनर जनम की चक्र में विश्वास करते हैं, जनम और पूनर जनम का जो चक्र है, उसे अगर मुक्ति पानी है, तो आपको सन्याज और तपसिया करने की आप सकता है तो इसमें भी विश्वास करता है जनम और पुनर जनम के चक्र में विश्वास करता है आत्मा में भी विश्वास करते हैं अगर इनसे मुक्ति पानी है तो आपको समस्या जो सन्या से और जो तपसिया वही पालन करनी तभी इसे मुक्ति पाई ज कि मुझेंग यह समानता है वहाँ पर इस पौइंट को जिक्र किया जा सकता है। सक्ता है अब इनमें एक परथा हुती स संतारए परथा गा जाता है। संतारा क्या होता जीवन के अंतिम दिनों में जब ऐना अंतिम दिना मृष्ट्यू की अवस्ता हे वहाँ पर यह खाना पीना बंद कर देते एं जहांकि उतिकंबार संतार जो है परता जो दिकमार में इसी सलेख ऻ애िक न का जाता है यानि कि जीवन के अंतिम दिनों ने जो चंदर गुफत मोरे थे उन्होंने कुछ भी खाना पीना नहीं लिया था सब कुछ बंद कर दिया था इसे सलेखना कहा जाता है सुप्रिम कोट के सामने जो राजिस्तान आई कोट है उनके सामने केस आया था निखिल सोनी बनाम यह रा प्रस्पेक्ट्री से काफ़ी ज्यादा इंपोटन यह आपके जीएस फेपर न टू दोनों को कवर करें इंडिये सोसाइटि इंग वरने से समधीद हो जाता है यह काफ़ी इंपोटन रटीकल है एल्जीड़ी टी क्यू से समधिएत है सबसे पहले देखेंगे मुद्ध क्य है और सुर्ख्यों में क्यों है सुप्रियों कोट ने अभी मुद्दा चल रहा है कि LGBT क्यों है और समलेंगी इससे समझे मुद्दा है दारा 370 को तो पहले अटा दिया गया तो इसको वैलिड कर दिया जाए तो कैंदर सरकार ने इसमें पक्स रखा है कि यह जो है ना इसे वैल चूज करते हो तीसरा होता है अदर्स में इस सारी क्याटिक्री सामिल होती है क्या क्या होता है एल का मतलब होता है लेस्बियन जो फीमेल है वो में फीमेल हो फीमेल की यानि वूमन विमन की रोट्रेक्शन होता है लेस्बियन का आला जाता है गे मेल का मेल की और अट्रेक् होता है एसे होते हैं जिनको अनकंफर्टेबल होता है जो किसी भी परकास के रिलेशन नहीं बनाते हैं ना मेल के साथ में किसी के साथ में रिलेशन नहीं बनाते हैं वह होते हैं और भी होते हैं सामिल हो जाते हैं प्लस का मतलब होता है एंड और भी सामिल है तो यह होता है LGBTQ अ को सारे चीज्डे सामीले वह सारे जुण फो सारे वर्ब सामीले जो इन के अलावा जैसे हमारे समाझ में ऐसी वर्ड का यूज्स नहीं करेंगे इ texto-लग लग वर्ड होता है जिसे अलग आयो सेक्सिल होते हैं इन सब के बारे में क्या सुप्रीम कोट ने का इनके बारे में देख लेते हैं तो सुप्रीम कोट में अलगले जज्जमेंट आये थे एक जज्जमेंट आये सबसे पहले नाल सा यह जो जज्जमेंट आये था इसमें सुप्रीम कोट ने है ना धारा तीन डेली हाई कोट का ऍजजिमेंट आया था उसमें जो धारा 337 तर है इसा हटा दिया गया था इसाई उलंगन बोलके इसाई रहता दिया था तो नालसा team Here जजमेंट ता इसमें सुपरियम कोट ने कहा कि धारा तिन दारा 300 तर है वह वेली ड हे है इसको बनार रखा इसकी विदा निक्ती उसको बनार रखा ना में तो ये इससे समझीत एक्ट था, इसके बाद में सुप्रिम कोट में एक और जजिमेंट दिया था, ये था केस पुट्टा सवमी, प्लम भरत संग, बट आप कहोगे केस पुट्टा सवमी, ये तो प्राइविसी की बाद करता है, बट इस जजिमेंट में सुप्रिम कोट ने LGBTQ ह ना, उनकी प्राइविसी की बाद करी थी, सुप्रिम कोट ने कहा था, राइट तो प्राइविसी एक फंडमेंटल राइट है, इसके साथ साथ में जो LGBTQ आपर दिया ना, उसका जो अधिकार है, वो भी प्राइविसी के अंतरकत आता है, तो यहां से LGBT की जो क्यू है, उनकी जो अधिकार है, उनके बारें बादचीत होने स्टार्ट हो गी थी, उसके बाद में सफिन जहां बनाम भारत संग मामला है, क्योंकि क्या हुआ था, कैरल जो गौर्मेंट है, उनके खिलाप एक मामला गय था, तो कैरल जो आईकोट है, उन्होंने कहा था, यह साधी की गई यह रद कर दिया गया था, तो बाद में सुप्रिम कोट ने इस साधी को वैलिड कराइट कर दे दिया गया, सुप्रिम कोट ने कहा, कि जो साधी है, जो मेरी जै वो फंडमेंटर राइट है, और दो लोगों को अधिकार होता है, वो अपना जीवन साथी चुन सकता है, तो इस पर कासी अलगले मामले आई, फाइनल जो जैजमेंट आए था, वो ता नवतेज जोहर बना भारत संग मामला, ये 2018 माय था, इसमें सुप्रिम कोट ने कहा, कि जो दारा 370 है, वो इस हद तक रज कर दी जाएगी, जहां पर समलेंगिकता को अपराद माना जाता है, यानि इसके बाद में समलेंगिकता है, वो अपराद नहीं है, इस फैसले को सुप्रिम कोट ने इस परकार से कहा, कि समलेंगिकता अपराद नहीं है, बट समलेंगिकता को अपराद से अटाया गया है, यहां आपको पता होने चाहिए, समलेंगिकता अपराद नहीं है, बट इसके साधी की जाएगे नहीं की जाएगी वह कोर्ट है नहीं करेगी वह करने का में वह पार्लियमेंट का है यह पुरा लिए कोटे फैसले को रद्द कर दिया इस प्रकास से लगव एनल सुप्रीम कोटे थीनसो इससातर को सततर को सुप्रेम को निकरत धिया कि अब से यह अपराधि गतिविदी नहीं तहत जो समलेंगे कि आति वह अपराध नहीं है बट 377 है वो अभी भी वैलिड है बट 377 के तहद अपरादी गटना है वो नहीं मानी जाएगी अभी इसमें सरकार का क्या इस्टेंड था तो इस मामले में सुप्रीम कोट ने तेय कर दिया था कि ये जो आचरण है वो वेद नहीं है जो समल लेंगे किता कि जो आचरण है वो वेद नहीं है बट ये जो है वो अपराद भी नहीं है वेद नहीं है बट अपराद भी नहीं है ये सुप्रीम कोट ने किलियर कर दिया था सुप्रीम कोट ने साथ ही साथ ये भी खाता ये केवल है ना इसको अपराद गोसित करना या इसके बार में जो भी फैसला देना व समाजिक मुल्यों पर चलता है रहाट ने हम बिद दिएध समझु जरी किता है थाहिं पि Lehr गोशित पने संब होगी च Bishop कि इसको कि परेंगे कि की चलता है तो गोशित नहीं किया गोशित, यह शप्रीम कर गोशित की आफ किया संब्सक्राव, की इसे हम गोसित नहीं कर सकते हैं क्योंकि यह जो है ना हमारा जो marriage marriage का इंस्टिटूट है पूरा जो परिवारिक institute है उसके खिलाफ है तो अब उसके पक्स में कुछ तरक्ड यह जाते है इसके पक्स में क्या क्या 14 ये दोनों आर्टिकल बात करते हैं कि जो साधी करना अधिकार है उसे रोका नहीं जा सकता है समान तक अधिकार आर्टिकल चाहुदा ये भी बात करता है वेश्विक अभ्यास भी है 133 देशों में समलेंगी किता को अपराद की स्रेनी से बाहर रखा गया अब तो बारत में इसे बाहर रख दिया गया 32 देश जहां पर समलेंगी कि विवाभी कर सकते साधी भी कर सकते वह मैंने इसलिए संटा नूत्पती नहीं होती सथी के बाद क्यों की जाती साधी ताकि जेविक बच्चे हो पर यहाँ पर जेविक बच्चे उत्पित नहीं किया जा सकता है इसलिए पूरे तरफ सी टारकिक नहीं हो सकता है साथ में कानूनी भी मुद्धे है पूरे कानून को बदलना पड़ेगा इसलिए यह खिलाप तरक दी जाते हैं तो ये पूरा आर्टिकल इससे समझी था इससे समझी यूपी असी प्रिलियम में क्यूशन भी पूच चुका है तो आप इससे क्यूशन को भी हैंडल कर सकते हैं पूचा है सवीधान का कौन सा अनुसेद है वो अपनी पसंद की वेक्ति से विवा करने की अधिकार या मंजूरी देता है तो कौन सा है इसमें से आप आर्टिकल में से चूज करो अप्शन कमेंड में जरूर बताना यहां पर दे रखा भी आर्टिकल इकीस है वो लाइफ चुनोगे वो आपका अधिकार है किसी भी चूज कर सकते हो तो यह हमारा फंडामेल्टर राइट है आर्टिकल 21 के एता यह मैंस का भी क्यूशन है इसे अटेंड करने की कोशिश जरूर करना उसके बाद में जो महारा आर्टिकल है इड्राई से समझते है इड्राई का आर् कमपना की करेंगे चोशन होती किरा है तो इसका सब्सक्सिक हो हो इस एक एसता ओल्टर लेकि लए तो सारी जो सारी संस्ता है, जो वीवा प्रोवैड करवाती वह ऐसी योजना बनाएंगी. जो ऐसी कॉमन्ट ही, जिसमें इंसोरेंस कितना होगा, क्लेम कितना मिलेगा, कितना प्रीमियोर है तो easily वहोगा और यह बीमा पोर्टल पर रजिस्टर होगा बीमा पोर्टल पर जाओ आपको सारी योजना मिल जाएगी वहाँ से select करो फिर किस योजना की तद क्या क्या प्रीमियम मिलना है वह select कर लो फिर क्या अगर आपको वह बीमा क्लेम करना है तो बीमा से समझेज को इसका उद्द है आपका तो वहाँ पर आप निप्तान भी कर सकते हो तो सारी चीजे इस प्लोड फिर मिल जाएगी online फिर में सारी कंपनियां यह पर रजिस्टर करेगी अपने वीमा है वह यहाँ पर रजिस्टर करेगी जीवन विमा हो स्वास्ते विमा हो सामने विमा हो मो कर सकते हो तो इसलिए ड्राई ने एक अच्छा कदम उठाया क्या इसका उद्दस से क्या है जो यह है उद्दस यह है कि जो बीमा है उसको आसान करना ताकि लोग अच्छे से काम कर सके लोग अच्छे से इंसूरेंस क्लेम कर सके इसलिए इसलिए इसे लॉंच किया गया पहले इड्राई का एक वीजन 2047 है इड्राई का वीजन 2047 का इसमें इड्राई इसका उद्यस है कि सभी लोगों के पास बीमा हो बाद में जो बीमा चिकतर है उसका विश्व इस तरपन आकरसक बनाना है बाद का जो इंसुरेंस एरिया है उसको और भी विश्विक वर्ड लेवल प की जाती है फिर सही ग्राकों के उत्पाद हो मतब जो भी कंज्यूमर है उसको सही इंसुरेंस मिले इंसुरेंस जो भी है उसकी सिकायते वह अच्छे से उसका निप्टान किया जाए बीमा आसानी से उसको नवाचार टेकनोलोजी का उप्यों किया जाए पेपरलेस हो तो य आसानी से हो जाए यह सारी वीमा ट्रेंट के तहट आता है तो यह आपको याद रखने क्या आप सकता नहीं इड्राई की बारें बात करें तो इड्राई यानि वीमा विन निमाक और विकास प्राधिकरन ठीक है इंसूरेंस एगुलोटी और डेवलोप्मेंट ऑथर्टी इ मुलोत्रा समीति की सिफारी सोपर इसकी इस्तापना हुई थी इसके लिए एक्ट भी लाय गयता इड्रा इड्रा अदिनियम उनने सो इन्याद में का इसके तहत इस्तापना की गई थी यह एक वेदानिक निकाहें इस्टेशेरी बॉडड यह यह एक्ट के त्वारा इसकी मुंत्रालिइ वह इसके लिए नोडन मिनिस्टरी है आध्राबाद में इसका हधिकवाटर फे निकाहें अन्यसर क्देश्या यह एक शक्टर से खीड़ा इस इसे समझति और सिफाषे बॉड़ा समर्ड इतौन पॉर्टल समनानिकर सवाय नेक्स छो आडिकल है वह है election commission के दुवारा मनिपूर में नए बूत इंस्टॉल किये गए इससे समधिते तो ये इतना खास important article है नहीं इसके बारे में देखने के आवसकता नहीं है next जो article है वो hand holding Indian democracy के बारे में मैंसे समधित काफी अच्छा article है इसमें election commission का किस परकास से evolution हुआ है उसके बारे में आज जो election commission है वो कैसे आगे आया है कैसी इस समधिते पहुंचा उसके बारे में तो कुछ election commission से समधिते अगर diet क्यों सनाई तो point याद रखने की आव सकता है वो point यहाँ पर मिल जाएंगी पहले इसकी स्तापना कब हुई थी इसकी स्तापना 25 जनवरी 1950 को 25 जनवरी 1950 को इसकी स्तापना हुई थी आजादी के बाद पूरा दोर मतलब अलग इस्ततियों में था उनको एक स्ततिवे लेना उनको चुनाव करना जनता थी वो काफी अनपड़ थी उनके पास में knowledge नहीं कोन मने थी सुकमार से ने वो पहले मुख्य चुना वाई एक तुमिने थी उसने काफी सारी जो निर्जक्सर मत्दा था थी उनको वोटिंग में जो भी चैलेंज थी उनको निफ्टाने में काफी अहम भूमी का निभाई थी पहला चुनाव वह था इस दोरान सक्ता क्रोड भारतियों ने वोटों में भाग लिया था और बारत की लोगतंदर की यात्रा शुरू हुई थी उस दोरान 21 वरस के जिसके पास में एज थी वही वोट दे सकता था एजूकेशन वगरा क्वालिटी की क्वालिफिकेशन की आव सकता थी नहीं फिर दीरे-दीरे अलगला ची केप्चरिंग हो जाती थी तो इविम ने उसकी साहता करी अब जो बूत केप्चरिंग की घटना थी वो कम होने लगी बाज में ट्रांसपेरिंस यानि पार्दिस्ता को बढ़ाने के लिए 2013 में वीवीपेड मसीन लगाई गई गई वीवीपेड मसीन से क्या होता कि आपकी पार्दिस्ता पता चल जाता आपने किसको वोट दिया सुप्रिम कोट ने इसको अन्वारी भी कर दिया बाज में 2019 में सुप्रिम कोट में वीवीपेड मसीन को अन्वारी भी घोजित कर दिया गया पिर दीरे धिर क्या हुआ इसका मिस्यूद न कर सके बाद में देरे-देरी जो फोटो होता न पहचान पत्र वाला उसे बेया नहींवारी कर दिया से काम नहीं करता है कई और प्रावधान भी आया है जैसे अभी नविंद दिनियम आया न उसमें एक कमिटी बनेगी जो जो चीफ इलेक्शन कमिशन होता है उसके अपॉइंट में से समय बात करेगी तो कहीं और विवाज भी है कहीं और सुदार की प्रयास भी की जा रहे है त उससे समंजी थे तो हमारी एक्जाम की प्रस्पेक्टिवसे ज्यादा इतना उप्योगी है नहीं अते दे चीनी मिलाने से क्या नुक्सान हो सकता है ब्रामक लेब ख क्यों लगाते है स्वास्ति पे परभा पड़ता है इससे क्या चिनी सामझरी क्यों बढ़ाई जाती है ल भारत की राष्ट्री मानवा दिकर आयोग से समझेते हैं इसने वेदानिक पूर्ण आयोग की इस्तापना किये उसकी बैठक आयोग जित किये इससे समझेते हैं तो नेशनल यूमन राइट कमिशन के बारें बात करें इसकी इस्तापना 1993 में हुई थी कौन से अधिनियम के तह इसकी इस्तापना हुई थी यह एक वेदानिक निकाय इंपोर्ण फैक्ट है यह एक वेदानिक निकाय इसमें इसमें कितने मेंबर होते हैं इसमें एक अधिक्स होता है पांच पून कालिक सदस्य होते हैं साथ डीम्ड सद्यस्य होते हैं यह राष्ट्री अनुसुची जात आयोग है जो अन्य जो आयोग होती उनसे भी इसमें सामिल होते हैं इसमें 2019 में फिर से संसोधन किया गया था पहले क्या होता सुप्रीम कोट के जो मुख्य न्याय दिशते हैं वही इसके अध्यक्स बन सकते हैं अब क्या है सुप्रीम कोट के मुख्य जो न्याय दिशते हैं उनके अलावा अन्य भी न्याइधी से वो भी इसके सदस्य बन सकते है इस परकार की जो इसमें नया प्रावधान ईड़ कर दिया गैता है कारीकाल की बारे में बात करें कारीकाल 3 वरस का होता है या पर 17 वरस का जो भी पहले पूरा हो जाए वो इसके जो अद्धिक से वो रिटार्ड हो जाएंगे तीन वर्स या सतर वर्स यह सामिल है इसमें पिर इनके कारी क्या होते यह ना सिविल जो परक्रिया सहीटा है 1908 की इसके तद सिविल कोट के रूप में कारी कर सकता है इनका उलंगन करता है बुरन चिपको अंदोलन को 50 वरस पूरे हो चुके यह 1973 में सुन्दरलाल जो बहुगुना उनकी नेततों में उत्राखंड में देखने को मिलाता है इसमें क्या होता हुध्यात है उससे बचाने के लिए महिला यया इती तो यहाँ पर ECO Feminesim के ट्रम के बारे में बहुतर डीटल में दिया गया है आपको इतना डीटल में जाने क्या है सकता नहीं आपको पता होना जागी ECO Feminesim होता क्या है इसका Example क्या है उसका Example क्या है? तो चिप को Andolen इसका Example दे सकते हूँ को अंदोलन से समझती नेक्स जो आर्टिकल है वो एक एक्सराइज हुई है एक्सराइज कहां पर हुई है बारत में हुई है बारत की जो नो सैना उसके पूर्वी कमान के द्वार एक्सराइज करनेट हुई है जिसे अब्यास पूर्वी लहर कहा जाता है तो अब्यास पूर् उनके द्वारा उप्रेड की जाती है आधार सिला उनके द्वारा आदार सिला नामकी जो चाइलूड है न अरली चाइलूड उनकी एज्योकेशन के लिए पाठे करम टिया किया गया मतलब किर जो महिला बाल-विकास में जाएज़ेगा ये सारी बाते की किये ये जो हमारी national education policy है राष्ट्रे सिखसा निकती 2020 की उसके अनुरूपे उसमें जो प्रवधान की कि उनके अनुरूपे है ये आधार सिला तो अधार सिला क्या है आधार सिला एक पाठे कराम है किसके लिए बच्चों के लिए जो अभी education प्रवाइज नहीं की जारी जो बच्चे बहुत चोटे उनके लिए यह इंदार सिला तो अधार सिला ठोड़ा बहुत आईडिया होना चाहिए फिर है रोस आइसल्फ की बारे में तो न्यूज में क्यों है यह तो चीज़ इंपोरा नियूज रोस आइसल्फ होता क्या है त बड़े बड़े तुकड़े होते हैं विसाल हिमखंड होते हैं जिसका आपकार फ्रांस के जितना भी हो सकता है यह आपस में टकराते हैं हल चल करते हैं जिससे टेक्नो की प्लेट टेक्नोटिक जो मुमेंट होती है जो प्लेटे आपस में टकराती है तब कैसी गटना होती है बुकम के जैसे फेस करते हैं इसे कहा जाता है रोस आइफ सेल्फ कहा जाता है एतलीन उक्साइड के बारे में बात करें एतलीन उक्साइड क्या है न्यूज में क्यों है इंपोर्डेंट नहीं है बात कर लेते हैं एतलीन उक्साइड के बारे में यूज कर सकते हैं कि भारत के छो प्रोडक्ट होते है जो बाहर जाते हैं तब कुछ न कुछ भाहने दे कि भारत की प्रोडक्ट को डेंव कसी होता है इसमें कुछ या तो सिंगापूर के दुबारत के मसालें उनको strip करके अ क्षि क्या होता है उनकी फ्रीज में कि यह घाता है इन किया जाता है इन सब चेक्त्रों में इसका यूज किया जाता है इसका उप्यों किया जाता है स्वास्ति पर बहुत बुरा परभाव होता है तो एथिलिन औकशार से समझे दिये पूरा आर्टिकल था ठीक है तो आज की डिसक्सन में इतना ही था थैंक यू ठैंक यू वैरी लुट फर दिसकासून